जय Shri Ram I am doctor Manish Jaiswal, Chhattisgarh, Bhilai से। इस वीडियो में मैं कुछ इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ related to government medical college और प्राइवेट मेडिकल कॉलेज जो कि छत्तीसगढ़ में है। तो छत्तीसगढ़ में जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस हैं, चाहे वो पंडित जेएनएम मेडिकल कॉलेज की बात करें या जीएमसी महासमुंद की बात करें, यहाँ पे जो सालाना फ़ीस स्ट्रक्चर है इनकी पचास हज़ार है, फिफ्टी थाउजेंड है सभी मेडिकल कॉलेज की, जेएनएम की भी, जीएमसी महासमुंद की भी। इसके बीच में भी जो मेडिकल कॉलेज आते हैं, चाहे वो सिम्स बिलासपुर हो, जगदलपुर हो, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज राजनांदगांव हो, जीएमसी रायगढ़ हो, अंबिकापुर हो, चंदूलाल चंद्राकर भिलाई हो, ये कोरबा हो, सारे कांकेर हो, इन सब की जो फीस है, एक साल की जो आपको फ़ीस पड़ती है पचास हज़ार रुपये देना होता है, जिसमें से चालीस हज़ार रुपये आपके फोर्टी थाउजेंड ट्यूशन फ़ीस होते हैं और टेन थाउजेंड एडिशनल है। अलग अलग नाम से अलग अलग कॉलेज में लिया जाता है, बट है उतना ही। मतलब अगर देखा जाए तो टोटल जो आपका एम बी बी एस का ड्यूरेशन है साढ़े चार साल का, इसमें आपको फ़ीस पड़ने वाली है मल्टीप्लाइड बाई फोर पॉइंट फाइव कर देते हैं इसको, मेरा मैथ्स थोड़ा वीक है, तो ये तकरीबन दो लाख पच्चीस हज़ार रुपये हो जाता है, इतना टू पॉइंट टू फाइव लाख, साढ़े चार साल का ड्यूरेशन। एक साल का जब आप इंटर्नशिप करते हैं तो गवर्नमेंट आपको यहाँ पे कुछ स्टाइपेंड प्रोवाइड करती है जो तकरीबन बारह से पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ हो सकता है। हो सकता है कि आपके टाइम तक ये थोड़ा सा बढ़ जाए उस वन ईयर के इंटर्नशिप में। अगर हम लोग बात करें यहाँ पे जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं, अभी फ़िलहाल तीन प्राइवेट मेडिकल कॉलेज हैं और तीनों जगह पे 150 सीटें हैं। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको और क्लियर कर दूं कि यहाँ पे जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हैं इसमें से जो सीटें होती हैं, हंड्रेड परसेंट सीट जो होती है, इसमें से fifteen percent all India quota के थ्रू भरा जाता है, ऑल इंडिया काउंसलिंग से। बाकी के जो तीन परसेंट सीट हैं ये सेंट्रल नॉमिनी होते हैं, ये केंद्र सरकार द्वारा नॉमिनेटेड किया जाता है, उन स्टूडेंट को मिलता है। और बच गई जो बयासी परसेंट, एटी टू परसेंट सीट्स होती है, इसके लिए स्टेट काउंसलिंग कराता है छत्तीसगढ़ स्टेट, जो काउंसलिंग कराता है C G D M E, Chhattisgarh director medical education, अपने भ्रष्टाचार के लिए फेमस है ये। आ, पिछले साल का रिफ़ंड अभी तक इन्होंने नहीं किया है। रिफ़ंड वाला जो प्रोसेस है उसको इतना कॉम्प्लिकेटेड कर दिया है कि अभी तक कई सारे बच्चों को पिछले साल जो उन्होंने काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किया था उनको रिफ़ंड नहीं मिला है। तो इस पर कभी बाद में चर्चा करेंगे। वेल, हालांकि काउंसलिंग ये कराते हैं स्टेट की। एनीवे, तो हम लोग आ जाते हैं किस पे, प्राइवेट जो मेडिकल कॉलेजेस हैं, जहाँ पे तीनों प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में फ़िलहाल 150 150 सीटें हैं। और यहाँ पे जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस होते हैं इसमें सीटें एनआरआई के लिए भी होती हैं, 22 सीट पर मेडिकल कॉलेज। इसके बाद जो सीटें बच, बचती हैं 128 पर मेडिकल कॉलेज, आप कैलकुलेट कर लीजिए कि घर में बैठे हैं, फुर्सत में हैं। तो इस 128 सीट में से जो 64 सीट होती है ये स्टेट कोटा की होती है, जिसके लिए केवल छत्तीसगढ़ के बच्चे ही एलिजिबल होते हैं। और जो बची हुई 64 सीट होती है ये मैनेजमेंट कोटा होती है। अब ये मैनेजमेंट कोटा का मतलब ये होता है कि इसमें छत्तीसगढ़ के बच्चे तो पार्टिसिपेट कर ही सकते हैं, इसके अलावा जो अदर स्टेट के बच्चे हैं, छत्तीसगढ़ के बाहर के बच्चे हैं, वो भी इस मैनेजमेंट कोटा की सीट के लिए पार्टिसिपेट कर सकते हैं। फिर जो इन दोनों में रिजर्वेशन एप्लीकेबल होता है वो छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग रिजर्वेशन एप्लीकेबल होता है, जिसका डिटेल हमने ऑलरेडी पहले भी मेंशन किया हुआ है, इस साल के काउंसलिंग में भी मेंशन करेंगे। तो ये पर कॉलेज हो गई। अगर हम लोग बात करें फ़ीस की, जो मेन मुद्दा है, है ना, कि फ़ीस स्ट्रक्चर की बात करें, तो यहाँ पे आप देखिएगा डिफरेंस कितना होता है। ऑन एंड एवरेज जो S S I am S का जो फीस है, आ, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, बट हाँ ठीक है, ये तेरह लाख इक्यानवे हज़ार आठ सौ सत्तासी है पर ईयर, तेरह लाख इक्यावन हज़ार आठ सौ सत्तासी है। मैं कुछ बताना चाहता हूँ आपको <laughs> उसके लिए फ़ीस लिखना ज़रूरी है। S B I M S की जो फ़ीस है ये है बारह लाख सत्तर हज़ार, बारह लाख सत्तर हज़ार एक सौ सत्तासी है। और RIMS Raipur institute of medical science, इसकी जो फ़ीस है तेरह लाख, रिम्स की जो फ़ीस है तेरह लाख पंद्रह हज़ार आठ सौ, सॉरी, एक सौ सत्तासी, वन एटी सेवन है, ठीक है। चलिए, तो ये मैंने ऑन एंड एवरेज फ़ीस लिख दिया है इसका। अच्छा, फ़ीस रिवाइज होने वाली है। अगर आप एक तरह से देखें तो सेंट्रल इंडिया में सबसे कम फीस में अच्छे कॉलेजेस यही तीन हैं, कम फीस में अच्छे कॉलेजेस की बात कर रहा हूँ। ये फीस गवर्नमेंट कोटा की भी वही होती है, मैनेजमेंट कोटा की भी सेम होती है। मैनेजमेंट कोटा का ये कतई मतलब नहीं है कि आपको अलग से एडिशनल कोई डोनेशन वगैरह देना है। काउंसलिंग भी सेम बॉडी कराती है, cgdme ही कराती है। इसके लिए काउंसलिंग ऑल इंडिया के माध्यम से नहीं होता है, आपको छत्तीसगढ़ के काउंसलिंग में ही पार्टिसिपेट करना होगा, एक साथ ही होता है, अलग से नहीं होता। और छत्तीसगढ़ की काउंसलिंग जनरली ऑल इंडिया की काउंसलिंग शुरू होने के कुछ दिन के बाद होती है, जिसको आप cgdme के वेबसाइट पे अपडेट देख सकते हैं। मैं चैनल पे भी अपडेट करूंगा, आप बने रहिए। अभी काउंसलिंग स्टार्ट नहीं हो रहा है, टेंशन मत लो आप। तो ये फीस है। अगर मैं इसको साढ़े चार साल के लिए कैलकुलेट करूं ऑन एंड एवरेज, है ना, 4.5 ईयर की आपको फीस देनी होती है साढ़े चार साल की, तो तकरीबन 60 लाख बैठता है ये। प्लस माइनस हो सकता है, 58, 57 हो सकता है, 60 से थोड़ा प्लस भी हो सकता है। मैंने एवरेज लिखा हुआ है कि 60 लाख रुपए आपको फीस लगते हैं। अब देखो कहाँ आप सवा दो लाख रुपए में एमबीबीएस कर रहे हो अच्छे कॉलेजेस से, और कहाँ आपको कितने लग रहे हैं, 60 लाख। डिफरेंस कितना है, 57 से 60 लैक्स का डिफरेंस है। अगर आप निकालोगे, और भी कुछ खर्चे होते हैं प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में पढ़ने के, तो सत्तावन से 60 लाख रुपए का डिफरेंस है। सेम डिग्री आपको मिलेगी। अच्छा, एक चीज़ और बता दूं, छत्तीसगढ़ में जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हैं और जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज हैं, एमबीबीएस के लिए यूनिवर्सिटी सेम है, कोई अलग-अलग यूनिवर्सिटी नहीं होता। आयुष यूनिवर्सिटी ही आगे आपका MBBS first year, second year, third year, fourth year, final year, इन सब का एग्जाम ऑर्गेनाइज करती है। मतलब आपको सेम टाइप का एग्जाम देना है, सेम यूनिवर्सिटी से एग्जाम देना है, सेम टाइप की डिग्री मिलेगी, पर डिफरेंस कितना है।
अच्छा, ध्यान देने वाली बात यह है कि ऐसा भी नहीं है कि आपको छत्तीसगढ़ में या जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज हैं एकदम से चना मुर्रा टाइप का, अगर एनआरआई सीट को छोड़ दिया जाए, एनआरआई सीट को छोड़ दिया जाए जिसकी फ़ीस करोड़ों में चली जाती है, उसमें एडमिशन आपको बहुत लो मार्क्स पे मिल जाता है। अगर आपके पास एनआरआई का डॉक्यूमेंट है तो आप वहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं, आपको कम मार्क्स में मिल जाएगा, डेढ़ सौ नंबर, पौने दो सौ नंबर, दो सौ नंबर पे भी मिल जाएगा। लेकिन बाकी अगर देखा जाए, चाहे वो अनरिजर्व्ड हो, ओबीसी हो, है ना, आ, बाकी ईडब्ल्यूएस का तो इनमें कोई अलग से रिजर्वेशन होता नहीं है, तो इसमें भी कोई आपको डेढ़ सौ दो सौ नंबर पे एडमिशन नहीं मिल रहा है, एक ठीक ठाक नंबर पे ही एडमिशन आपको मिलता है यहाँ पे, है ना, अच्छे नंबर पे ही एडमिशन मिलता है। लेकिन फ़र्क आप देखिए कि एक जगह पे आपको सवा दो लाख रुपए, है ना, और एक जगह आपको साठ से पैंसठ लाख रुपए टोटल खर्च आते हैं एमबीबीएस करने में, डिग्री से मिलेगी। अच्छा, एक बात बताऊं, जो साठ लाख रुपए खर्च करके डॉक्टर बनेगा उसके अंदर सेवा भावना कितनी रहेगी? फर्स्ट मेंटेलिटी तो यही रहेगी उसकी कि भाई ये जो इन्वेस्टमेंट किया हुआ है उसको कैसे वसूला जाए। ये फैक्ट है, बातें बुरी लग सकती है लोगों को, डेफिनेटली हो सकता है कमेंट बॉक्स में मुझे गालियाँ भी सुनने को मिले, कोई दिक्कत नहीं है, ओपन रहता है हमेशा, आप स्वतंत्र हैं अपने विचार रखने के लिए, जैसे मैं स्वतंत्र हूँ अपने विचार रखने के लिए यहाँ पे। तो जो साठ लाख सत्तर लाख रुपए इन्वेस्ट करके डॉक्टर बना है वो किस तरीके का आगे, है ना, चीज़ें हैं वो खुद आप समझ सकते हैं। और यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना कि छत्तीसगढ़ के जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हैं, यहाँ से जब आप एमबीबीएस करते हैं तो टू ईयर का, दो साल का रूरल सर्विस बॉन्ड होता है, है ना। रूरल, चाहे आप ऑल इंडिया कोटा के माध्यम से आएँ, चाहे स्टेट कोटा के माध्यम से आएँ, आपको ग्रामीण सेवा देनी होती है। That means कि छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट आपको पोस्ट करेगी। अब ग्रामीण सेवा नाम है, कई बार क्या होता है कि मेडिकल कॉलेज में या शहरों में भी आपको पोस्टिंग मिल जाती है। ऐसा नहीं है कि ग्रामीण सेवा नाम है तो आपको गांव में ही भेज दिया जाएगा या ऐसे जगह भेज दिया जाएगा जहाँ पे सुविधाएं नहीं है, ये ज़रूरी नहीं है, है ना। और उस समय जो आपकी अभी फ़िलहाल जो सैलरी चल रही है पर मंथ पचास पचपन हज़ार से साठ हज़ार, इससे ज़्यादा सैलरी नहीं है पर मंथ, है ना। तो अगर आपने गवर्नमेंट कॉलेज से किया है तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, पचपन साठ हज़ार रुपये is quite good, है ना, एक ठीक ठाक है, है ना। लेकिन अगर आपने प्राइवेट कॉलेज से किया है तो उस केस में आपको बॉन्डेड नहीं रहते हो, आप फ्री हो जाते हो। एमबीबीएस करने के बाद प्राइवेट कॉलेज में कोई रूरल सर्विस बॉन्ड नहीं होता है, मतलब जैसे ही आपका एमबीबीएस कंप्लीट होगा आप फ्री हो जाते हैं, आप उस केस में, है ना, तो आपको जॉब भी नहीं मिलेगा। Because of past कुछ ईयर से देखा जाए यहाँ पे सिनेरियो, तो डॉक्टरों की संख्या बढ़ी है नो डाउट, है ना, और गवर्नमेंट जो है गवर्नमेंट जॉब निकाल नहीं रही है, क्योंकि बॉन्डेड डॉक्टर उसको मोर देन सफिशिएंट मिल जाते हैं। तकरीबन अभी फ़िलहाल वन हंड्रेड उन्नीस सौ दस एम बी बी एस की सीटें हैं टोटल, मैं बात कर रहा हूँ प्राइवेट और गवर्नमेंट की छत्तीसगढ़ में। तो इतनी सीटें हैं, इसमें से बहुत सारे गवर्नमेंट में ऑफकोर्स ज़्यादा सीटें हैं क्योंकि नंबर ऑफ़ कॉलेजेस ज़्यादा हैं, तो ये सारे डॉक्टर बॉन्डेड रहते हैं और इनको है ना गवर्नमेंट बॉन्ड के तहत रूरल सर्विस एरिया में भेजती है, जबकि यहाँ पे जो प्राइवेट कॉलेज रहता है उसमें बॉन्ड नहीं रहता है। तो आपको जॉब की भी एश्योरिटी नहीं है कि जब आप यहाँ से निकलोगे तो आपको जॉब मिल जाएगा। हाँ, अगर आपका खुद का हॉस्पिटल है, वेल सेटल्ड है ना, तो उस केस में कोई दिक्कत नहीं है। कहना मैं ये चाहता हूँ इस वीडियो के माध्यम से, ठीक है, कि यार काफ़ी डिफरेंस है। अगर आप एक साल मेहनत कर सकते हैं, आपके अंदर है कि आप मेहनत कर सकते हैं, आप गवर्नमेंट कॉलेज की एमबीबीएस सीट निकाल सकते हैं, तो क्यों ना मेहनत करके अपने पेरेंट्स के पचपन से साठ लाख रुपए बचा लिए जाएं। खास करके ये मैसेज उन लोगों के लिए है जो मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, जिनके पास ऐसा रहता है कि जोड़ तोड़ के ज़मीन बेच के या फिर ज़मीन गिरवी रख के या फिर कहीं से एजुकेशन लोन लेके, मैं कतई उनको सजेस्ट नहीं करता कि आप एजुकेशन लोन लेके, ज़मीन बेच के या किसी से कुछ पैसे लेके प्राइवेट में अपने बच्चों को पढ़ाइए। इतना भी ज़रूरी नहीं है। मेहनत करने के लिए प्रेरित करिए, डेफिनेटली समय लगेगा, लेकिन आप एक या दो साल के मेहनत से अगर पचास से साठ लाख रुपए बचा लेते हैं तो कितना ज़्यादा डिफरेंस क्रिएट होता है। क्योंकि आफ्टर एमबीबीएस भी आप एक दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल में आप किसी एमबीबीएस डॉक्टर से मिलिएगा और उससे पूछिएगा आफ्टर कंप्लीशन ऑफ एमबीबीएस साठ लाख रुपए उसके अकाउंट में होने में ना बेटा दस साल लग जाते हैं। ये फैक्ट है, ये मैं बोल रहा हूँ। मेरा नाम डॉक्टर मनीष जायसवाल है और मैंने पंडित जैनम मेडिकल कॉलेज रायपुर से एमबीबीएस किया हुआ है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिए, जो फैक्ट है, मेहनत करिए, मेहनत करने के लिए प्रेरित करिए। अब इसका मतलब ये नहीं कि इसकी सीटें खाली चली जाएं, ठीक है, जो लोग होंगे वो डेफिनेटली एडमिशन लेंगे, करेंगे एमबीबीएस, सीटें कभी वैकेंट नहीं रहती हैं। लेकिन अगर आपके पास अपॉर्चुनिटी है, मौका है, तो कोशिश करिए कि अपने पेरेंट्स के जो मेहनत से कमाए हुए पैसे हैं उनको फिजूल में, मुझे तो फिजूल खर्ची लगता है ये जो है ना, बाकी आपकी मर्जी है, आप देख लीजिए, गाइडेंस आपको पूरा मिलेगा, चाहे गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की काउंसलिंग हो, प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की काउंसलिंग हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी मज़ेदार इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you very much. जय श्री राम।